हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में railway group d exam के बारे में बात करने वाले हैं कि railway group D exam जुलाई से शुरू हो सकते हैं या नहीं, क्योंकि आप सभी को पता है कि आरआरबी के द्वारा कहा गया है कि group d exam जुलाई से शुरू करवाए जा सकते हैं। और जिस प्रकार से एनएसआईटी के द्वारा group d exam कराने से मना कर दिया गया, जिसके कारण आरआरबी को एजेंसी के चयन के लिए फिर से टेंडर वगैरह की प्रक्रिया शुरू करनी पड़ी, जिसके चलते लगभग सभी कैंडिडेट के मन में डाउट बना हुआ है कि railway group D exam जुलाई से शुरू हो सकते हैं या नहीं। तो इससे जुड़ी ही कुछ अपडेट आई है, तो चलिए देखते हैं क्या अपडेट, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का अपडेट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि railway group d exam के रिलेटेड ऑफिशियल नोटिस कब तक देखने को मिल सकती है। तो आप सभी को पता है कि अभी ntpc का सीबीटी टू एग्जाम चल रहा है और सीबीटी टू एग्जाम 12 से 17 जून तक होने वाले हैं। 17 जून को ntpc CBT two exam समाप्त हो जाएंगे। तो 17 जून के बाद जून में ही आप लोगों को railway group d exam के रिलेटेड ऑफिशियल नोटिस देखने को मिल सकती है, अगर railway group d exam जुलाई में शुरू होते हैं तब, क्योंकि जब भी group d exam शुरू होंगे उससे कम से कम एक महीने पहले आप लोगों को ऑफिशियल नोटिस देखने को मिल जाएगा। अगर जुलाई से group d exam शुरू होंगे तो जून में आप लोगों को ऑफिशियल नोटिस देखने को मिल जाएगा। तो चलिए जानते हैं जुलाई से railway group d exam शुरू हो सकते हैं या नहीं। तो आप सभी देख सकते हैं कि इससे जुड़ी कुछ अपडेट आज की न्यूज़पेपर में आई है। राजस्थान में 2022 में जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होने वाले हैं उसके बारे में जानकारी दी गई है। उसी में आप लोग देख सकते हैं कि नीचे दिया गया है कि रेलवे भर्ती बोर्ड के कई एग्जाम भी प्रस्तावित। इसमें आगे कहा गया कि रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से करीब पैंतीस हजार पदों पर ntpc की भर्ती करवाई जाएगी। वहीं रेलवे की ओर से ग्रुप डी के करीब एक लाख तीन हजार पदों पर भर्ती एग्जाम जुलाई में होने की संभावना है। लाखों अभ्यर्थी विगत साढ़े तीन साल से ग्रुप डी भर्ती का इंतजार कर रहे हैं। तो इस अपडेट के अनुसार जुलाई से group d exam शुरू हो सकते हैं। अगर group d exam जुलाई से शुरू होते हैं तो आप लोगों को ऑफिशियल नोटिस जून के लास्ट तक देखने को मिल जाएगा। और जुलाई में group d exam जब भी शुरू होंगे तो एसएससी एमटीएस एग्जाम खत्म हो जाने के बाद ही शुरू होंगे, इसलिए जुलाई लास्ट से ही या अगस्त के फर्स्ट वीक से ही group d exam शुरू हो सकते हैं। इससे पहले group d exam शुरू होने का बहुत ही कम चांस है। तो अभी आप लोग जुलाई मानकर ही अपनी तैयारी जारी रखें और ऑफिशियल नोटिस का इंतजार करें, क्योंकि ऑफिशियल नोटिस जारी होने के बाद सब कुछ साफ हो जाएगा कि railway group d exam कब से शुरू होंगे। तो railway group d exam के रिलेटेड जैसे ही को और लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आप लोगों को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोग का धन्यवाद।